अभी अभी आपके लिए आती हुई दिख रही है। कंपनी की तरफ से डिस्क्लोजर आया है Paytm, इसकी मैं बात कर रहा हूं, जहां पर Antfin अपनी हिस्सेदारी बेचने वाली है। Antfin की करीब 24% हिस्सेदारी है, उसमें से करीब 10.5% हिस्सेदारी ये बेचने वाले हैं और ये हिस्सा खरीदने वाले हैं Vijay Shekhar Sharma. Vijay Shekhar Sharma की फिलहाल 9% हिस्सेदारी है, वो इस ट्रांजैक्शन के बाद करीब 19.5% हो जाएगी। तो ये बड़ी खबर आपके लिए आती हुई दिख रही है। Antfin का हिस्सा घटकर करीब 23% का हो जाएगा, 23.5% का हो जाएगा और Vijay Shekhar Sharma का हिस्सा 9% से बढ़कर 19.5% होने वाला है। तो Paytm के लिए बड़ी खबर आपको आती हुई दिख रही है। Antfin ऑफ कोर्स अलीबाबा की आ, का फंड है आ, जो इसमें हिस्सा होल्ड करता है। फिलहाल 24% मौजूदा हिस्सा है, जिसमें से 10.5% हिस्सा ये बेचने वाले हैं Vijay Shekhar Sharma को और उनका हिस्सा अब 9% से बढ़कर करीब करीब 19.5% होने वाला है। लगभग लगभग तिरसठ करोड़ डॉलर की ये डील होने वाली है, तो बड़ी डील होने वाली है Paytm में। अनिल जी, एक बार इस खबर पर भी नजर डाल दे सर, इसकी एनालिसिस भी हमारी टीम करेगी, but essentially first up Alibaba Antfin के जरिए अपनी हिस्सेदारी 10.5% हिस्सेदारी बेचेगा Vijay Shekhar Sharma को। सर
ये अच्छी खबर है और दो चीज़ें इसमें अच्छी है। एक तो ये कि हमेशा से अलीबाबा की स्टेक को लेकर Paytm पे लोगों को थोड़ा सा कंफर्ट कम रहता हुआ आया है, तो एक तो ये कि वो स्टेक अपनी कम कर रहे हैं, और दूसरा कंफर्ट बढ़ाने वाली एक और चीज़ जो है वो ये कि वो खुद Paytm के फाउंडर Vijay Shekhar Sharma साहब खरीद रहे हैं। सो I think ये अच्छी खबर मानी जानी चाहिए स्टॉक के लिहाज से, स्टॉक प्राइस के लिहाज से। हालांकि अभी भी पूरी स्टेक उन्हें बेचनी है, उसमें थोड़ा सा समय, शायद और समय लगे, लेकिन फिर भी Vijay Shekhar Sharma की स्टेक बढ़ना और अलीबाबा की कम होना दोनों ही Paytm के लिए पॉजिटिव समझ के चलना चाहिए। जी
बिल्कुल, तो आज की खबरों और इम्पैक्ट में एक ये स्टॉक भी आप जोड़ ही लीजिए, Paytm, जो आपके रेडार पर रहना चाहिए।